अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to another video. Hope you guys are all well. So guys, आज की वीडियो में मैं आपको ब्लॉगर साइट के ऊपर propellerads नेटवर्क का अप्रूवल लेने का मेथड शेयर करने वाला हूं कि कैसे आप propeller ads account को क्रिएट कर सकते हैं और अपनी ब्लॉगर साइट के लिए अप्रूवल ले सकते हैं। एंड propeller ads के ऊपर अर्निंग आपको डेफिनेटली मिल जाती है। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा हाई ट्रैफिक है और वो बिल्कुल ज़ाया हो रही है तो बेस्ट ऑप्शन है कि आप propellerads का अप्रूवल ले सकते हैं अपनी वेबसाइट पे और अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि इसी तरह की अमेजिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो गाइस, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी वेबसाइट ओपन की हुई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लॉगर साइट आपने अपनी ओपन कर लेनी है जिसके ऊपर आप अप्रूवल लेना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे इसी साइट के ऊपर अप्रूवल लेना चाहता हूँ। अब आपने नेक्स्ट क्या करना है, यहाँ पे न्यू टैब ओपन करना है। यहाँ आपने सर्च कर लेना है propellerads. सर्च करने के बाद आपको फर्स्ट नंबर पे साइट मिलेगी, इसको आपने ओपन कर लेना है। आप propellerads account पर आ जाएंगे। यहाँ पे आपने सबसे पहले अपना अकाउंट सेटअप कर लेना है। आपको यहाँ पे स्टार्ट का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपने क्लिक करना है। देन गाइज आपको एक बात का ख्याल रखना है कि इसके अंदर आपको टू ऑप्शंस मिलेंगे जिसके अंदर एडवर्टाइजर और पब्लिशर मिलते हैं। एडवर्टाइजर बेसिकली अगर आपको अपनी साइट्स के ऊपर ट्रैफिक चाहिए तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि propellerads के ऊपर आप ट्रैफिक भी ले सकते हैं। यहाँ पे आप सस्ती कंपेन्स चला सकते हैं जिसमें ज़्यादा कॉस्ट वगैरह नहीं आती है और बहुत सारे लोग propellerads का भी यूज़ करते हैं कंपेन रन्स करने के लिए। तो अगर आपको कंपेन रन करनी है तो बेस्ट ऑप्शन है कि आप propellerads का एडवर्टाइजर ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं और अपनी किसी भी पोस्ट वगैरह को अपनी वेबसाइट को प्रमोट करवा सकते हैं। लेकिन हमने अपने अकाउंट को मोनिटाइज करवाना है अपनी वेबसाइट को, तो यहाँ पे आपने सिलेक्ट करना है पब्लिशर। पब्लिशर आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आप सेकंड पेज पर आ जाएंगे एंड अब आपने अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। मैनुअली अकाउंट भी क्रिएट कर सकते हैं और अपने जीमेल के साथ भी इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जीमेल से ही कनेक्ट कर लेता हूँ। कनेक्ट करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। देन अब आपको यहाँ पे एक फॉर्म फिल करना है जिसके अंदर इंडिविजुअल और कंपनी है, तो आपने यहाँ पे इंडिविजुअल सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपने कंट्री सेलेक्ट कर लेना है, तो मैं यहाँ से अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेता हूँ। देन आपने यहाँ पे सिटी सेलेक्ट करना है। सिटी सेलेक्ट करने के बाद आप अपना यहाँ पे कोई भी एड्रेस दे सकते हैं, तो मैं यहाँ पे एड्रेस अपना ऐड कर लेता हूँ। एड्रेस ऐड करने के बाद यहाँ पे अब आपने कॉन्टैक्ट लगा सकते हैं, मैसेंजर, WhatsApp, फेसबुक वगैरह। तो मैं इसको स्किप कर देता हूँ। यहाँ पे आपने अपना फ़ोन नंबर वगैरह ऐड कर लेना है अगर आप करना चाहते हैं। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा व्हाट डू यू मोनिटाइज, तो यहाँ पे आपने सेलेक्ट कर लेना है वेबसाइट। तो वेबसाइट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपने वेबसाइट का यूआरएल देना है, तो मैं यहाँ से वेबसाइट पर आता हूँ, इसका यूआरएल कॉपी करता हूँ। यहाँ पे आपने इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद अब आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है how did you hear about us, तो आपने यहाँ पे यूट्यूब कर देना है। यूट्यूब लिखने के बाद यहाँ पे अब आपको ऑप्शन मिल जाएगा what other एड नेटवर्क्स एफिलिएट प्रोग्राम, तो आपने यहाँ पे नो कर देना क्योंकि हम यहाँ पे अभी कोई और एड नेटवर्क यूज़ नहीं कर रहे हैं जिसके ऊपर मोनेटाइज किया अकाउंट। तो अगर आप कोई यूज़ कर रहे हैं जैसे कि Ezoic या फिर AdSense, तो यहाँ पे आपने AdSense लिख देना या Ezoic लिख देना है। आप यहाँ पे एक चीज़ और भी कर सकते हैं कि अगर आपके यहाँ पे AdSense अकाउंट भी अप्रूव्ड है तो आप AdSense या Ezoic के साथ भी मोनीटैग को यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर आपको ऑप्शन मिल जाता है कि आप मोनीटैग के एड्स भी यहाँ पे रन कर सकते हैं। अगर आपके AdSense के एड्स भी चल रहे हैं फिर भी आप मोनीटैग के एड्स भी रन कर सकते हैं। इससे आपके दोनों अकाउंट्स के ऊपर अर्निंग होगी, तो आप इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको यहाँ पे सेकंड स्टेप मिल जाता है, ये भी ऑप्शनल है तो इसको हम स्किप कर देंगे। यहाँ पे आपने टर्म्स एंड कंडीशंस को टिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको I am not a robot का ऑप्शन मिलेगा, इसको आपने टिक करना है, इसको वेरीफाई करवा लेना है। वेरीफाई करवाने के बाद आपने सिंपल यहाँ पे साइन अप पर क्लिक करना है। देन गाइज यहाँ पे अब आप देख सकते हैं हमारा अकाउंट जो है क्रिएट हो चुका है। कुछ इस तरीके से आपको मोनीटैग का डैशबोर्ड शो होगा, जिसके अंदर आपको साइड बार के अंदर स्टैटिक्स मिल जाएंगे, साइट्स मिल जाएंगी, उसके बाद एंड्रॉयड ऐप्स, और यहाँ पे आप एंड्रॉयड ऐप्स के लिए भी वर्क कर सकते हैं। उसके बाद डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा, पेमेंट्स, अर्निंग्स, ये सारी आप साइड पे साइड बार के अंदर देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ पे सबसे पहले अपनी वेबसाइट को कनेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐड योर वेबसाइट यूआरएल जो कि ऑलरेडी ऐड है। अब आपने यहाँ पे ऐड साइट पर क्लिक करना है। तो गाइज यहाँ पे अब आपको कुछ इस तरीके से ऑप्शन मिलेगा वेरिफिकेशन का, जिसके अंदर आप फाइल अपलोड करके यहाँ से आप कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा लेंथी है मेथड, तो आपने इसको स्किप कर देना है। यहाँ पे हम अदर्स पर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे इंसर्ट कोड का ऑप्शन मिलेगा या WordPress प्लगइन का। अगर आप WordPress का यूज़ कर रहे हैं तो आपने यहाँ पे WordPress का प्लगइन इंस्टॉल कर लेना है। अपने WordPress के अंदर प्लगइन इंस्टॉल करने के बाद ये ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगा। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इंसर्ट कोड पर क्लिक करूँगा। अगर आप ये WordPress प्लगइन नहीं करना चाहते तो नो इशू, आपने यहाँ पे सिंपल सेलेक्ट कर लेना है इंसर्ट कोड, या आपने कोड कॉपी करना है। हेड सेक्शन के अंदर आपने इस कोड को पेस्ट करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बिटवीन दी हेड सेक्शन, तो आपने इस कोड को कॉपी करना है। ये सेम प्रोसेस आप WordPress पे भी कर सकते हैं, ब्लॉगर पे भी कर सकते हैं। आपने अपने ब्लॉगर साइट पर आना है, थीम्स के सेक्शन पर आएंगे, यहाँ पे आपने एरो पर क्लिक करना है और एडिट HTML पर आ जाना है। यहाँ पर जैसे ही आप कोड के सेक्शन पर आएंगे आपको यहाँ पे हेड सेक्शन मिल जाएगा फ्रंट पे ही। अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आपने कंट्रोल एफ प्रेस करना है, यहाँ पे आपने सर्च कर लेना है हेड। जैसे ही हेड सर्च करेंगे एंटर प्रेस करना है, आपको यहाँ पे मिल जाएगा, ये आपको जो है शो भी हो जाएगा। तो यहाँ पे अब आपने हेड सेक्शन के अंदर एंटर प्रेस करना है और जो आपने कोड यहाँ से कॉपी किया था, ये कोड आपने यहाँ से कॉपी करने के बाद इसको आपने यहाँ पे पेस्ट कर देना है हेड सेक्शन में। उसके बाद आप सेव पर क्लिक करेंगे। देन यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको एरर शो कर रहा है। इस एरर को सोल्व करने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं आपने एंड पे मेटा को क्लोज नहीं किया है, क्योंकि क्लोज नहीं करेंगे तो इस तरीके से आपका जो कोड है वो यहाँ पे सही तरीके से वर्क करेगा ही नहीं और आपको यहाँ पे एरर शो करेगा। तो आपने क्या करना है, यहाँ से मेटा जो है यहाँ पे ओपन हो रहा है तो यहाँ पे क्लोज भी होना चाहिए। तो आपने क्लोज करने से पहले आपने यहाँ पे स्लैश लगा देनी है एंड पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे सेम एज इट इज़ आपने करना है। उसके बाद अगेन सेव पर क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पे सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सक्सेसफुली यहाँ पे अपडेट हो चुका है। तो इस तरीके से आपने कोड को ऐड करना है। बहुत सारे लोग वीडियोस को कंप्लीट वॉच नहीं करते हैं, जिसकी वजह से ये एरर फेस करना पड़ता है। तो ये आपने वीडियो लाजमी कंप्लीट वॉच करनी है ताकि आपको कोई भी एरर ना फेस करना पड़े। अब आपने मोनीटैग पर वापस आना है एंड यहाँ पे आपने वेरीफाई पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे गाइस जब आप देख सकते हैं सक्सेसफुली हमारी वेबसाइट जो है वेरीफाइड हो चुकी है। इट मीन्स के मोनिटाइज्ड भी हो चुकी है। तो ये था सिंपल सा method, within five to ten minutes के अंदर आप मोनिटाइज करवा सकते हैं अपने अकाउंट को मोनीटैग के ऊपर, और उसके ऊपर आप अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपकी अच्छी ट्रैफिक है और ज़ाया हो रही है तो आप मोनीटैग का अप्रूवल ले सकते हैं। इसके ऊपर आपको हंड्रेड परसेंट अप्रूवल मिल जाता है एंड इसके ऊपर आपको कोई भी रिक्वायरमेंट्स नहीं होती। आ, मैंने तो यहाँ पे कुछ आर्टिकल्स वगैरह लिखे हुए हैं, अगर आप एक दो आर्टिकल भी लिखने के बाद अप्लाई करेंगे तो तब भी अप्रूवल मिल जाएगा। ज़्यादा आपको रिक्वायरमेंट्स नहीं होती हैं इसके ऊपर। तो यहाँ पे अब आप देख सकते हैं ये वेरीफाइड हो चुका है। अब आपने यहाँ पे एड जोन पर क्लिक करना है, यहाँ से आपने एड्स प्लेस कर लेनी है। एक बात बता दूं कि मोनीटैग के ऊपर एडल्ट एड्स भी बहुत ज़्यादा यूज़ होती है, जो कि बहुत सारे लोग यहाँ पे पूछ रहे भी रहे होते हैं कि इसको कैसे ऑफ करें। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे पुशअप एड्स ऐड नहीं करनी है। उसके बाद यहाँ पे आपने कोई पॉपअप ऐड नहीं लगाना है। आपने सिंपल यहाँ पे वो एड्स यूज़ करने जिससे आपके जो साइट के ऊपर एड्स प्रॉपरली रन हो सके, कोई अडल्ट एड्स वगैरह ना यूज़ हो। तो इसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे आप आप साइट्स पर आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी वन साइट जो है ऐड हो चुकी है। इसके बाद यहाँ पे आपको डायरेक्ट लिंक का ऑप्शन मिल जाता है, तो डायरेक्ट लिंक पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपको एक लिंक मिल जाता है जो कि सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। इस लिंक से क्या होता है कि ये लिंक आप कहीं पर भी पेस्ट करेंगे उससे आपकी यहाँ पे डेफिनेटली अर्निंग होगी। कोई भी इस लिंक पर क्लिक करेगा उससे आपका रेवेन्यू जनरेट होगा। आप किसी भी वेबसाइट के अंदर किसी भी आर्टिकल के अंदर लगा सकते हैं। जैसे कि मैं किसी एक आर्टिकल को ओपन कर लेता हूँ एंड यहाँ पे मैं कहीं पर भी पेस्ट कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, पोस्ट के अंदर आता हूँ, पोस्ट के अंदर किसी भी एक आर्टिकल को ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद मैं इस आर्टिकल के अंदर किसी भी एक ऑप्शन के ऊपर मैं बटन ऐड कर लेता हूँ। ये बटन ऐड कर लें या फिर यहाँ पे आप किसी वर्ड के अंदर ऐड कर लें। जैसे कि मैं यहाँ पे इस लाइन के ऊपर ऐड कर देता हूँ लिंक को। तो इसके ऊपर क्या करना है, आपने सेलेक्ट किया ऑप्शन इंसर्ट, यहाँ पे आपने ऑप्शन पर क्लिक करना है, यहाँ पे लिंक ऐड किया है, अप्लाई पर क्लिक किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा लिंक जो है क्रिएट हो चुका है। इसको हम बोल्ड कर लेते हैं ताकि ज़्यादा अच्छे से वाज़ेह हो सके। आपने इसको अपडेट पर क्लिक करना है। मैं वापस बैक आता हूँ। यहाँ पर आने के बाद मैं इसको ओपन कर लेता हूँ आर्टिकल को। आर्टिकल ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा लिंक जो है क्रिएट हो चुका है। अब कोई भी पर्सन होगा, कोई आपकी ट्रैफिक आ रही होगी साइट के ऊपर, कोई भी पर्सन इस पर लिंक पे क्लिक करेगा तो डेफिनेटली उसको यहाँ पे एड्स शो होंगी, जिस इस टाइप से एड्स जैसे शो होंगी उससे आपको अर्निंग मिलेगी। तो इस तरीके से यहाँ से आप अर्निंग कर सकते हैं डायरेक्ट लिंक के थ्रू। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इस लिंक से आपको जो है अच्छी अर्निंग मिल जाती है। एंड यहाँ पे आप स्टैटिस्टिक्स पर आएंगे, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे कंप्लीट डाटा मिल जाएगा, कितने आपको क्लिक्स मिले हैं और कितनी ट्रैफिक आई है, ये यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। अभी यहाँ पे ये जीरो डाटा दिखा रहा है, कोई डाटा नहीं शो कर रहा है क्योंकि अभी ये अकाउंट जो है न्यूली क्रिएट किया है, तो इसलिए अभी ये थोड़ा सा टाइम लेगा अपडेट होने में। तो गाइज अब आपने नेक्स्ट क्या करना है, साइट्स पर वापस आना है। यहाँ पर आने के बाद ओपन साइट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको एड जोन का ऑप्शन मिलेगा। अब आपने एड्स भी प्लेस कर लेनी है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप डायरेक्ट लिंक का यूज़ करें ज़्यादा, और यहाँ पे इंटरेस्टियल का यूज़ कर सकते हैं, वाइगनेट बैनर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये तीन आप यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आपको इन पेज पुश मिल जाएगा, बैनर मिल जाएगा, ये बैनर ऐड कर लें। पुश नोटिफिकेशन ऐड नहीं करना क्योंकि इसके अंदर अक्सर जो है अडल्ट एड्स वगैरह यूज़ होती हैं, तो इसको आप बेशक ना यूज़ करें, इसको स्किप कर दें। सिंपल आपने क्या करना है, यहाँ पे कौन कौन सी एड्स लगानी है मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे इंटरेस्टियल ऐड यूज़ करता हूँ, तो यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, ये आपने कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आप ब्लॉगर पर आएंगे, यहाँ पे आपने लेआउट सेक्शन पर आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद आपने लिंक जो है पेस्ट कर देना है। तो मैं यहाँ पे हेडर के अंदर ऐड कर लेता हूँ। यहाँ पे आपने पेंसिल पर क्लिक करना और यहाँ से आपने कंटेंट के अंदर लिंक पेस्ट कर देना, इसको आपने ऑन कर लेना। उसके बाद सेव पर क्लिक करना है, अगेन सेव पर क्लिक करेंगे। एंड अब मैं यहाँ पे इसको रिफ्रेश करके भी आपको दिखा देता हूँ कि हमारी एड्स जो है यहाँ पे प्लेस हो चुकी हैं। अब मैं यहाँ पे व्यू ब्लॉग पर क्लिक करता हूँ, चेक कर लेता हूँ कि हमारी एड्स जो है यहाँ पे रन हो रही हैं या नहीं हो रही। यहाँ पे गाइस अब आप देख सकते हैं हमारी एड्स जो है यहाँ पे रन हो रही हैं सक्सेसफुली। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी ऐड यहाँ पे शो हो रही हैं ये अडल्ट एड्स नहीं है। इस टाइप की एड्स का आप यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई भी इशू नहीं है। इससे आपको अर्निंग डेफिनेटली मिलेगी और अच्छी अर्निंग आप यहाँ पे कर लेते हैं। मैं यहाँ पे कोई भी पोस्ट ओपन करता हूँ, पोस्ट ओपन करने के बाद यहाँ पे अब आप देख सकते हैं एक और ऐड यहाँ पे शो हो रही है। तो इस तरीके से जो है मोनिटाइजेशन इसकी फास्टली ऑन कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे आप एड्स जो है प्लेस कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपने नेक्स्ट ऐड प्लेस करनी है। यहाँ पे मैं वाइगनेट ऐड यूज़ कर लेता हूँ, वाइगनेट बैनर। आपने गेट टैग पर क्लिक करना है एंड ये भी आपके मिडल में ही शो होगा। लिंक को आपने कॉपी करना है, उसके बाद आपने वापस जाना है ब्लॉगर पे एंड आपने यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आप कहीं पे भी पेस्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैं इसको कर लेता हूँ फुटर के अंदर, फुटर एड्स के अंदर इसको मैं प्लेस कर लेता हूँ। एंड यहाँ पे आपने सेव पर क्लिक करना है, उसके बाद अगेन आपने सेव पर क्लिक करना है। एंड आपने एक बात का ख्याल रखना है कि शो this white gate, इसको आपने ऑन करना लाजमी, ताकि आपके एड्स जो हैं यहाँ पे शो हो सकें। तो मैंने यहाँ पे ऑफ किया हुआ था, तो अभी के लिए यहाँ पे मैंने इसको सेव कर दिया। सेव करने के बाद व्यू ब्लॉग पर अगेन क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे अब हम चेक कर लेते हैं हमारी एड्स प्रॉपरली शो हो रही हैं कि नहीं हो रही। यहाँ पे आप देख सकते हैं एड्स यहाँ पे प्रॉपरली शो हो रही हैं एंड सेकंड ऐड भी यहाँ पे शो हो गई है जो कि इस टाइप से ऐड है। तो आप इस तरीके की एड्स यूज़ कर सकते हैं, इसके अंदर आपको कोई भी अडल्ट एड्स शो नहीं होती हैं। एंड यहाँ पे नेक्स्ट अब आपने वापस बैक जाना है, एक और ऐड प्लेस कर लेते हैं, एड जोन पर क्लिक करेंगे एंड मैंने यहाँ पे आपको डायरेक्ट ऐड यूज़ करने का भी तरीका बता दिया कैसे डायरेक्ट ऐड यूज़ करनी है।
उसका लिंक आप किसी भी पोस्ट वगैरह के अंदर कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। एक ही लिंक को आप हर जगह पे यूज़ कर सकते हैं, ज़्यादा इशू नहीं है। एंड यहाँ पे वाइगनेट ऐड का भी मैंने आपको बता दिया कैसे यूज़ करनी है, इंटरेस्टियल का भी बता दिया। अब यहाँ पे आ जाता है इन पेज पुश बैनर। अब आपने गेट टैग पर क्लिक करना है, ये भी ऐड सक्सेसफुली प्लेस हो चुकी है। अब आपने इसको कॉपी करना है, लिंक को कॉपी करने के बाद ब्लॉगर पर आएंगे, लेआउट सेक्शन पर आ जाना है एंड यहाँ पे आपने पोस्ट सेक्शन के अंदर इसको प्लेस कर देना है, ऐड वन और ऐड टू। यहाँ पे मैं दोनों में ही इसको ऐड कर लेता हूँ। यहाँ पे आपने सेलेक्ट करना है H T M L, H T M L select करने के बाद कंटेंट के अंदर पेस्ट करना है। उसके बाद आपने अगेन ऐड अ गैजेट पर क्लिक करना है, एच टी एम एल पर क्लिक करना है, कंटेंट के अंदर आपने ये पेस्ट कर देना है कोड। उसके बाद आपने सेव पर क्लिक करना है। इस तरीके से आप इसके एड्स को प्लेस कर सकते हैं। एंड यहाँ पे हमारी एड्स जो है सक्सेसफुली प्लेस हो चुकी हैं। अब मैं यहाँ पे व्यू ब्लॉग पर क्लिक करता हूँ और मैं चेक कर लेता हूँ। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एड्स यहाँ पे शो हो रही हैं। अब मैं पोस्ट के अंदर आता हूँ, किसी भी पोस्ट पर आने के बाद यहाँ पे भी एक ऐड शो हो गई है। सेकंड ऐड भी यहाँ पे आप देख सकते हैं इस टाइप से आपके एड्स शो होंगी। तो इस तरीके से इन एड्स का आप यूज़ कर सकते हैं। मैं इनको क्रॉस करता हूँ, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं रीडायरेक्ट हो गई हैं। तो इस तरह से आप एड्स का यूज़ करके अर्निंग कर सकते हैं। तो ये था मेथड सिंपल सा जो कि मैंने आपको यहाँ पे शेयर करना था। अब मैं आपको यहाँ पे पेमेंट मेथड शेयर कर देता हूँ। पेमेंट्स के सेक्शन पर आएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं पेमेंट्स में आने के बाद आपको यहाँ पे डेली जो है पेमेंट्स यहाँ पे शो हो जाएंगी, कितनी आप डेली जो है अर्निंग किया वो यहाँ पे आपको शो होगी। एंड एक बात बता दूं और भी कि मिनिमम जो यहाँ पे विड्रॉल है वो हंड्रेड डॉलर्स का है। हंड्रेड डॉलर्स जब आपके कंप्लीट हो जाएंगे आप यहाँ पे इजीली विड्रा करवा सकेंगे। उसके बाद अर्निंग्स पर क्लिक करेंगे, आपकी कितने विड्रॉल्स हुए तो यहाँ पे आपको सारी हिस्ट्री जो है वो पेमेंट्स की यहाँ पे शो हो जाएगी। तो इस तरीके से आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। एंड यहाँ पे हम वापस आएंगे अपनी प्रोफाइल पर, पेमेंट मेथड का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे आपको थ्री ऑप्शंस मिलते हैं जिसके अंदर पेपाल आ जाता है, पायोनीर आ जाता है, उसके बाद आ जाता है क्रिप्टो करेंसीज। इन तीनों में से आपको ये एक सिलेक्ट कर सकते हैं। क्रिएट रिक्वेस्ट पर क्लिक करेंगे, अगर आपका कोई और बैंक अकाउंट है जो मिसिंग है वो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप पायोनीर में यूज़ कर सकते हैं वैसे तो। बट यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अंदर लिखा हुआ है it will be available after your account balance is above thirty dollars. अगर आपका थर्टी डॉलर प्लस हो जाता है तो पायोनीर में पेमेंट जो है रिसीव कर सकते हैं, जिसके अंदर मिनिमम पे आउट जो है वो ट्वेंटी डॉलर्स का है। लेकिन यहाँ पे अभी ऑप्शन दे रहा है कि आपके मिनिमम थर्टी डॉलर्स तक होने चाहिए। अगर आप थर्टी डॉलर्स तक कंप्लीट कर लेते हैं तो आप यहाँ पे thirty twenty dollars minimum receive कर सकते हैं, वो भी पायोनीर में, जो कि पायोनीर बहुत ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन है। Ezoic पे भी यही रिकमेंड करता हूँ, Ezoic में भी ज़्यादा लोग पायोनीर से ही जो पेमेंट है वो रिसीव करते हैं।
और अब मोनीटैग के अंदर पायोनीर का ऑप्शन आ चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं पायोनीर में भी अब आप विड्रॉल जो करवा सकते हैं और मिनिमम ट्वेंटी डॉलर का विड्रॉल होता है। पेपाल में भी आप ले सकते हैं, अगर आपका पेपाल वर्क कर रहा है तो आप यहाँ पे पेपाल में भी ले सकते हैं, जिसके अंदर आप इंस्टेंट पेमेंट निकलवा सकते हैं यूएसडी में, यूएसडी डॉलर में, जो कि फाइव डॉलर्स तक मिनिमम आप पे आउट कर सकते हैं। नो एक्स्ट्रा फीस, कोई एक्स्ट्रा फीस वगैरह नहीं है। तो इस तरीके से यहाँ पे आप जो है पेमेंट्स रिसीव कर सकते हैं। मेथड मैंने आपको शेयर कर दिया, उम्मीद करता हूँ वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। अगर आपको इसके रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन वगैरह चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपको उसके बारे में भी मज़ीद बता दूंगा। एंड यहाँ पे आप रेफरल के ऑप्शन पर आएंगे, रेफरल प्रोग्राम, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे और भी रिवॉर्ड्स मिल जाते हैं। अगर आप यहाँ पे इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, यहाँ पे जैसे कि मैं यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन इनकी टिक कर लेता हूँ, उसके बाद एक्सेप्ट पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे गाइस आपको गेट लिंक का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपने क्लिक करना है और यहाँ से आप अपना लिंक जो है वो शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स को, या फिर आप आगे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर दे सकते हैं, जिससे आप अर्निंग कर सकते हैं। तो गेट लिंक पर क्लिक करेंगे, आपका लिंक जो है कॉपी हो जाएगा, उस लिंक को आप कहीं पे भी पेस्ट करेंगे, किसी को भी देंगे। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे ऐड किया, अब मैं यहाँ पे एंटर प्रेस करता हूँ। यहाँ पे कोई भी पर्सन साइन अप करेगा तो डेफिनेटली उससे आपको जो है अर्निंग्स मिलेंगी, रिवॉर्ड्स मिलेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं you will earn five percent of all the referrals revenue, जो कि अगर कोई भी पर्सन आपके रेफरल से अकाउंट क्रिएट करता है और उसके ऊपर अर्निंग करता है किसी भी वेबसाइट वगैरह पे, तो उसका फाइव परसेंट जो है वो आपको यहाँ पे बोनस मिलता रहेगा। रेफरल रेवेन्यू होंगे वो सभी आपको फाइव परसेंट सभी लोगों के आपको यहाँ पे मिलेंगे। तो इस तरीके से आप रेफरल प्रोग्राम का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने आपको यहाँ पे कंप्लीट मेथड शेयर कर दिया और आपको यहाँ पे मैंने दिखा भी दिया है कैसे अप्रूवल लेना है। वेरीफाइड भी सक्सेसफुली साइट हो चुकी है। मल्टीपल अकाउंट्स को वेरीफाई कर सकते हैं। अगर आपका एक और अकाउंट है, एक और वेबसाइट आप ऐड करना चाहते हैं, ऐड साइट पर क्लिक करेंगे, सेम प्रोसेस है, यहाँ पे यूआरएल ऐड करना है, ऐड साइट पर क्लिक करना है, कोड को पेस्ट करना है हेड सेक्शन के अंदर, देन ऑटोमेटिकली ये वेरीफाई हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक का बटन प्रेस कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि इसी तरह की अमेजिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।